Hello friends, welcome to this new lesson. INDUS VALLEY CIVILIZATION को हम कंटिन्यू करेंगे। तो जो नेक्स्ट फैक्ट है आपका अबाउट लोथल एंड सुतकोतड़ा, तो both this places are in Gujarat और ये पोर्ट सिटीज़ हैं, ठीक है। नेक्स्ट फैक्ट है आपका कालीबंगन के बारे में। तो कालीबंगन ये सब इंडस वैली साइट्स हैं। कालीबंगन कहाँ है तो आपको ध्यान रखना है, राजस्थान में है। और यहाँ से क्या मिला है, यहाँ से आपको प्लग्ड फार्म के एविडेंस मिले हैं, ठीक है, प्लग्ड फार्म के एविडेंस आपको मिले हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपका अबाउट मोहनजोदारो, कहाँ पे है ये? It is in Pakistan. Mohenjodaro is in Pakistan, okay. और मोहनजोदारो का मतलब होता है माउंड ऑफ डेड। ये क्वेश्चन आया हुआ है, व्हाट डज मोहनजोदारो मीन? तो मोहनजोदारो का मतलब होता है mound of dead. Mound of dead मतलब ढेर, माउंड का मतलब होता है ढेर, ठीक है, पाइल, ओके। तो यहाँ से हमको क्या मिला है, तो यहाँ से एक काफ़ी काफ़ी बड़ी ग्रेनरी मिली है, अन्न घर जिसको हिंदी में कहा जाता है, ग्रेनरी जी हाँ, ठीक है, ग्रेनरी मिली है। नेक्स्ट फैक्ट है आपका कि कुछ चीज़ें थी जो इंडस वैली में इंपोर्ट होती थी, इंडस वैली में बाहर दूसरी सिविलाइजेशन से मंगवाई जाती थी। तो उनमें एक थी कॉपर, ठीक है, कॉपर इंडस वैली इंपोर्ट करते थे इंडस वैली सिविलाइजेशन वाले, और सिल्वर, टिन, ठीक है, आपके स्टोन्स होते थे काफ़ी सारे, तो स्टोन्स मिलते थे आपके, मर्क्यूरी, सीस। तो इस तरह से ये जो आइटम्स थे आपके, ये आइटम क्या होते थे, इंपोर्ट होते थे। मोहनजोदाड़ो में एक ग्रेट बाथ भी मिली, ठीक है। तो मोहनजोदाड़ो में हमने क्या देखा, मोहनजोदाड़ो में दो चीज़ें मिली, एक क्या मिला आपकी ग्रेनरी और दूसरा ग्रेट बाथ। तो ये हमको ध्यान रखना है, ठीक। कालीबंगन के बारे में मैंने आपको बताया था कि कालीबंगन से प्लग्ड फील्ड मिली है, कालीबंगन इज इन राजस्थान। तो यहाँ से एक हमने पढ़ा था प्लग्ड फील्ड, ठीक है, प्लग्ड फार्म, प्लग्ड फील्ड यहाँ मिला था। तो अभी आप ध्यान रखना कि यहाँ से एक अग्निकुंड, अग्निकुंड भी मिला था, ठीक है। मोहनजोदारो से हमने एक चीज़ और मिली, तो वो मिली थी एक ट्राइसेफेलिक। ट्राइसेफेलिक, ट्राइसेफेलिक का मतलब होता है जिसके तीन सिर होते हैं। तो ट्राइसेफेलिक एक गॉड है जिसको वहाँ पशुपतिनाथ कहा गया है, पशुपतिनाथ, पशुपतिनाथ ट्राइसेफेलिक है, ठीक है, कहाँ से मिली है? तो मोहनजोदारो से मिली है। तो ये जो मिली है ट्राइसेफेलिक है, तो ये भी वहाँ सील मिली है, सील जो मोहर होती है वो वहाँ से मिली है। और इस सील के चारों ओर एनिमल्स हैं, वो कौन-कौन से एनिमल है वो हमको ध्यान रखना है। तो एलिफेंट और है आपका राइनो, उसके बाद है आपका चीता, और देन आपकी है बफेलो, ठीक है। तो ये हमको मिली है, ठीक। मोहनजोदारो से एक चीज़ और मिली है, मोहनजोदारो से एक चीज़ क्या मिली है, डांसिंग गर्ल का bronze statue, dancing girl bronze statue. तो ये भी हमको कहाँ से मिला है, ये भी हमको मोहनजोदारो से मिला है, ठीक। आपको ध्यान रखना कि हड़प्पा से जो सील्स मिली हैं, मोहनजोदारो तो हमने पढ़ लिया, पढ़ लिया कि मोहनजोदारो की सील पे हमको क्या मिला, वहाँ पे हमको एक ट्राइसेफेलिक जो है गॉड की सील मिली है। मोहनजोदारो हड़प्पा से भी सील मिली है, वो मिली है सील मेनली जो मिली है यूनिकॉर्न। अगर आपने मोहनजोदारो मूवी देखी है तो आपने ये नोटिस किया होगा, ओके। बीट फैक्ट्री, तो जो बीट फैक्ट्री मिली है वो आपको कहाँ मिली है, वो आपको लोथल में मिली है। बीट मतलब मनके, जो माला जो मालाएं होती हैं, ठीक है, तो लोथल में मिली है और चन्हुदारो में मिली है। चन्हुदारो इज इन पाकिस्तान, ठीक। और इसकी सिंधु घाटी सभ्यता में ध्यान रखना कि जो Dholavira, Dholavira is a place in Gujarat, और धोलावीरा जो प्लेस है वहाँ से हमको एक स्क्रिप्ट मिली है। वो स्क्रिप्ट कैसी है, पिक्टोग्राफिक है, पिक्टोग्राफिक है, ठीक है। और उसको हम बॉस्ट्रोफेडन भी कहते हैं, जो स्क्रिप्ट है पिक्टोग्राफिक है, और वो लिखी किस तरीके से है, बॉस्ट्रोफेडन तरीके से लिखी है, बॉस्ट्रोफेडन। बॉस्ट्रोफेडन में क्या होता है कि ये यहाँ से शुरू होती है, फिर ये लाइन ख़त्म होती है तो फिर यहाँ से शुरू हो जाती है, इस तरह से वो बॉस्ट्रोफेडन चलती है, ठीक है। तो बॉस्ट्रोफेडन स्क्रिप्ट है, ओके। और वहाँ पे ध्यान रखना आप, ग्रिड पैटर्न था, रोड्स का ग्रिड पैटर्न था, मतलब एक जो है आपका रोड ऊपर होता था, कुछ लोग आपके एक एलिवेशन पे रहते थे और कुछ लोग नीचे रहते थे। जो लोग ऊपर रहते थे वो ऐसा माना जाता है कि वो लोग जो थे वो अपर स्टेटस था उनका, और जो नी-, नीचे थे उनका लोअर स्टेटस था, ठीक। और यहाँ पे जो ऊपर जो रहते थे, जिसको हम सीटाडल भी बोलते हैं, सीटाडल पे जो लोग रहते थे वो, वो वहाँ पे जो घर हैं वो फोर्ट थे, वहाँ पे किले किलाबंदी थी वहाँ पे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको। उसके बाद जो घर थे, जो घर के दरवाजे अभी आप देखोगे तो घर के दरवाजे हाईवे की तरफ खुलते हैं, पर ऐसा उस टाइम INDUS VALLEY CIVILIZATION के जो, जो एक्सकेवेट हुए हैं जो हाउसेस, तो वहाँ पे देखा गया कि जो, जो रूम्स हैं वो कहाँ खुलते हैं, वो बैक साइड खुलते हैं, ना कि हाईवे की तरफ खुलते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। अच्छा, अगर आपसे कोई क्रॉप्स के बारे में पूछेगा कि INDUS VALLEY CIVILIZATION में क्रॉप्स कौन से थे, तो वीट एंड जो, जो जवार होती है वो। These are the two main crops. इसके अलावा ऐसा नहीं है कि these are the only crops, हमको वहाँ राइस के भी एविडेंस मिले हैं और दूसरे क्रॉप्स के भी मिले हैं, ठीक है। This people use honey also, honey भी वो यूज़ करते थे, ठीक है, तो हनी भी वो लोग यूज़ करते थे। लोथल में राइस के बारे में मैंने बताया, जो राइस है आपकी, राइस के सबसे पहले एविडेंस मिले थे लोथल गुजरात से, और राइस के एविडेंस रंगपुर में भी मिले हैं, ठीक है, रंगपुर में भी मिले हैं, लोथल में भी मिले हैं, तो दोनों आपको ध्यान रखना है, ठीक। अच्छा, घोड़े के बारे में बात करेंगे, हॉर्स, तो घोड़े की जो हड्डियां हैं तो वो, हाँ, जो उसकी स्केलेटन है वो मिले हैं कहाँ से? Surkotada, Surkotada is in Gujarat, Kalibangan जो कि राजस्थान में है, Lothal that is in Gujarat. ये बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट है। यूपीएससी में एक फैक्ट पूछा था कि INDUS VALLEY CIVILIZATION में हॉर्स मिलते थे, बट यूपीएससी ने उस स्टेटमेंट को गलत माना, ठीक है। तो किसी ने कंप्लेन जो, अ, उस पर यूपीएससी ने बताया था, किसी ने ऑब्जेक्शन भी लिया था, तो वहाँ से ये बताया गया था कि वो एविडेंस मिले हैं, that is true कि INDUS VALLEY साइट से यहाँ पे एविडेंस ज़रूर मिले हैं, लेकिन इसका कोई प्रमाण नहीं है, वो उन्होंने इसको, अ, श्योर नहीं माना कि, अ, INDUS VALLEY CIVILIZATION के ही वो एविडेंस थे, ठीक है, ये उन्होंने नहीं माना। तो इसलिए अगर आपसे कोई पूछेगा कि वहाँ एविडेंस मिले थे इन साइट्स पे, तो यस एविडेंस मिले थे, बट क्या INDUS VALLEY CIVILIZATION में हॉर्स होते थे, तो ऐसा माना गया है कि नहीं होते थे। तो आपको ये ध्यान रखना है, यूपीएससी ने इस क्वेश्चन जो स्टेटमेंट को कि INDUS VALLEY CIVILIZATION में हॉर्स होते हैं, तो यूपीएससी ने उस स्टेटमेंट को गलत माना था, ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट स्टेटमेंट इज कि INDUS VALLEY CIVILIZATION में उनके जो लोग थे वहाँ पे वेट्स और मेजर्स की जानकारी थी, ठीक है, वो उनको पता था। तो वो जो वेट होते थे वो किस रेशियो में होते थे, 16 में, 16, 32, 64, ठीक है। अभी हम पहले आपने अगर न, आप किसी पुराने बंदे से पूछोगे तो वो बताएगा 4 आने भी होते थे, ठीक है, तो 4 आने 25 पैसे, तो ये इस तरह से जो है ना उस टाइम 16 के जो रे-, रेशियोज़ में वेट्स थे, तो आपको ये ध्यान रखना है। अच्छा, आपको एक वर्ड मिलेगा मेलुहा, तो ये मेलुहा क्या है? मेलुहा क्या है आपका, जैसे ये अफ्रीका, ठीक है, यहाँ पे अरेबियन पेनिनसुला, यहाँ पे ईरान, अफ्रीका, सीरिया, ठीक है, तो ये जो ये वाला जो रीजन है आपका, ये जो रीजन है ना, ये यहाँ पे आपकी थी मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन थी। जैसे हमारी इंडस रिवर पे थी, इनकी कौन सी रिवर पे थी? इनकी यूफ्रेट्स रिवर थी एक, ई यूफ्रेट्स। तो जो यूफ्रेट्स रिवर पे थी तो ये उनकी वहाँ सिविलाइजेशन थी, ठीक है। तो मेलुआ जो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन में जो एविडेंस मिले हैं वहाँ पे मेलुआ जो वर्ड है वो किसको बताता है? Meluhha word Indus valley civilization को बताता है। तो what is Meluhha? Meluhha is similar to Indus valley civilization mentioned in that Mesopotamian civilization, ठीक है, ओके। ऐसा माना गया है कि जो INDUS VALLEY CIVILIZATION में जो रूल होता था वो किसका होता था? बिजनेस क्लास का होता था, ठीक। एक आर्कियोलॉजिस्ट हुए हैं जिनका नाम है पिगट। तो पिगट ने बताया था कि एक INDUS VALLEY CIVILIZATION एक बहुत बड़ा साम्राज्य था जिसकी दो कैपिटल्स थी, हड़प्पा एंड मोहनजोदारो, ठीक है। हड़प्पा पहले डिस्कवर हुई थी, फिर मोहनजोदारो हुई थी, ठीक है। और ये काफ़ी बड़ी साइट से दोनों ही, इसलिए इसको हड़प्पन सिविलाइजेशन भी कहा जाता है। जो वर्शिप क्या करते थे सिंधु घाटी के लोग, तो वर्शिप क्या करते थे, वो नेचर को वर्शिप करते थे, मदर गॉडेस, ठीक है, मदर गॉडेस को वर्शिप करते थे, ठीक है, ट्री, ट्री की पूजा करते थे। इस तरह से वहाँ पे एविडेंस मिले हैं। वहाँ पे स्वस्तिक का साइन मिला है, ठीक है। तो ऐसा माना जाता है कि INDUS VALLEY CIVILIZATION से ही ये स्वस्तिक का साइन आया था। अ, अगर आप status of women in India लिखोगे अगर कभी भी, तो आप शुरुआत कहाँ से करोगे? INDUS VALLEY CIVILIZATION से करोगे। तो आप ये लिखना कि INDUS VALLEY CIVILIZATION में वुमेन का स्टेटस ऐसा दिखता है कि बहुत अच्छा है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो सील्स मिली हैं वो मदर गॉडेस की सील काफ़ी ज़्यादा मिली हैं, ठीक है। उसके बाद वहाँ पे जो आपके डांसिंग गर्ल का स्टैचू मिला है, ठीक है, डांसिंग गर्ल का स्टैचू कहाँ से? मोहनजोदारो से मिला है। फिर आपको जो बीड्स मिले हैं, ठीक है, जो, जो वुमेन मेकअप करती हैं, तो इस तरह से वो अंदाज़ा लगाते हैं कि वहाँ पे एक इक्वल स्टेटस था वुमेन का और अच्छा स्टेटस था। तो INDUS VALLEY CIVILIZATION में आप ये लिख सकते हो, ठीक है। वहाँ पे हम्प वाला बुल, जिसके कुबड़ होता है, हम्प वाला बुल, वो भी मिला है आपको सील्स में, ठीक है। तो आपको ये <clears throat> ध्यान रखना है। वहाँ के लोग <clears throat> वहाँ के लोग कॉटन का यूज़ करते थे, ठीक है, जो टेक्सटाइल्स होती थी उसका यूज़ करते थे, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, कपड़े का यूज़ करते थे। <clears throat> इसमें एक फैक्ट है कि वो लोग तलवार, स्वॉर्ड के बारे में नहीं जानते थे, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है।
मैंने आपको एक बताया था कि वहाँ पे एक सिटाडल है जहाँ पे ऊपर एक ऊंचाई पे घर बने, प्लेटफॉर्म पे घर बने और एक नीचे भी घर बने। और जो ऊंचाई वाले घर है वो वहाँ पे क्या है, किला है, फोर्ट है। लेकिन एक ऐसी जगह है जहाँ पे नीचे वाले घरों में भी फोर्ट है या किला है, तो उसको वो कौन सी जगह है? कालीबंगन। कालीबंगन कहाँ है? राजस्थान में है, ठीक। अच्छा, इसमें एक फैक्ट लिखा है जिसको मैंने काफ़ी ढूंढा पर वो मुझे मिला नहीं, तो लेकिन ये लूसेंट में फैक्ट है कि इंडस वैली में पर्दा सिस्टम था। मैंने इसको काफ़ी ढूंढा, मुझे नहीं मिला, मिलेगा तो मैं उसको डिस्क्रिप्शन में मेंशन ज़रूर करूँगा। पर्दा सिस्टम एंड प्रोस्टिट्यूशन दोनों अपोजिट चीज़ें हैं, पर पर्दा सिस्टम भी वहाँ पे इंडस वैली में था और प्रोस्टिट्यूशन भी था, ठीक है। तो मैं इसको ढूंढ कोशिश कर रहा था ढूंढने की, तो मुझे मिलेगा तो मैं शेयर करूँगा। उसके बाद यहाँ पे जो डेड होते हैं, डेड बॉडीज़ होती हैं, तो डेड बॉडी के लिए जो बरियल होता है, दफनाना, वो भी था और बर्निंग भी था, दोनों थे, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है। और ऐसा बताया जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता ख़त्म कैसे हुई, तो ख़त्म ऐसा बोलते हैं कि वो नेचुरल कोई कैलामिटी आई या फ्लड आया उससे हुई, ठीक है। और भी हैं, वो को बहुत से लोग बोलते हैं कि आर्यंस आ गए थे वहाँ पे, कुछ एक वॉर हुई, तो इसके ज़्यादा एविडेंस नहीं मिले हैं। मेनली इसको ही माना जाता है कि वहाँ पे नेचुरल कैलामिटी आई, फ्लड आया, इसके कारण जो है, फ्लड के कारण सिंधु घाटी सभ्यता, INDUS VALLEY CIVILIZATION ख़त्म हो गई, ठीक। तो ये आपके फैक्ट्स इंडस वैली के ख़त्म हो गए। इसमें एक पार्ट और बाकी है, कुछ साइट्स हैं तो वो मैं आपको बता देता हूँ। हड़प्पा आपको पता है कहाँ पे है, तो हड़प्पा आपकी रावी नदी के बैंक पे है और इसको सबसे पहले ये फाइंड हुई थी, तो ये 1921 में हुई थी और इसको फाइंड किया था दयाराम साहनी, मिस्टर दयाराम साहनी ने, ठीक है। और एक फॉरेनर भी हैं यहाँ पर, यही आप नाम, नाम इसको ध्यान रखें। Mohenjodaro was discovered in the year 1922 और मोहनजोदारो जो है आपकी, वो आपकी किसके बैंक पे है, तो वो आपकी इंडस रिवर के बैंक पे है, ठीक है। नॉर्थ में या साउथ में है, ठीक। तो राखल दास बनर्जी का नाम आता है, तो इन्होंने फाइंड की थी, ठीक। उसके बाद मैं आपको प्लेस के और जो आपको ध्यान रखना है वो बता देता हूँ। चन्हुदारो कहाँ है?
Chanhudaro is in Pakistan. ठीक, कोट दीजी कहाँ पे है? तो Kot Diji is also in Pakistan. Ropar आपकी पंजाब में है, ठीक है, रोपड़ है आपकी। लोथल आपकी गुजरात में है, पता बता दिया मैंने आपको, ठीक है। Rakhigarhi, Banawali, they are, they both are in Rakhigarhi, Banawali, ये दोनों जो हैं आपकी, ये आपकी हैं हरियाणा में, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये काफ़ी इतना आपका धोलावीरा एक प्लेस है, वो भी आपकी कहाँ है, गुजरात में। तो इतना काफ़ी है। आ, मैं कोशिश करूँगा कि जो ये सिर्फ लूसेंट के फैक्ट्स मैंने कवर किए हैं, कुछ क्वेश्चंस होंगे इंडस वैली के तो वो भी मैं कवर कर दूंगा। लूसेंट इंडस वैली इतनी नहीं है, काफ़ी ज़्यादा है इसके बारे में पढ़ने को, लेकिन क्योंकि स्टेट पीसीएस में और दूसरी एग्ज़ाम्स में लूसेंट से बहुत फैक्ट आते हैं, तो लूसेंट जो है स्टूडेंट्स एक शॉर्ट रिवीजन के लिए प्रेफर करते हैं, इसलिए मैंने इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया। बट आपके पास काफ़ी स्कोप है, दूसरी जगह से एन सी ई आर टी हैं, दूसरी बुक्स हैं, वहाँ से भी पढ़ सकते हो, बट इसको ज़रूर देख के जाना, क्योंकि यहाँ से स्टेट पीसीएस ने बहुत क्वेश्चन पूछे हैं और आते हैं, क्वेश्चन रिपीट होते हैं, ठीक है। तो पहले इसको देख लो, आगे आप एन सी ई आर टी या दूसरी बुक भी फॉलो कर सकते हो। Thank you so much friends.